हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारा और एक नया वीडियो पर। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे T10 Blast के बारे में, जो कि खेला जाएगा आज रात नौ बजकर तीस मिनट पे। और अगर आपको आज का इस मैच से भी ढेर सारा पैसा बनाना है तो मैच स्टार्ट होने से 30 मिनट पहले आप हमारा SMART Fantasy टेलीग्राम चैनल पर एक्टिव रहना। बट अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल को ही ज्वाइन नहीं किया तो कैसे यहाँ पर एक्टिव रहोगे? बट कोई बात नहीं, इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के बाद सीधा चला जाना इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आपको टेलीग्राम ज्वाइनिंग की लिंक मिल जाएगा। जैसे ही आप इस वाला लिंक पे क्लिक करोगे ना, नीचे ज्वाइन रिक्वेस्ट का बटन आएगा, उसमें क्लिक कर देना, आप हमारा टेलीग्राम चैनल पर ऑटोमेटिकली ज्वाइन हो जाओगे। Because जिस जिस मैच का मैं वीडियो अपलोड नहीं करता हूं उन सभी मैचेस का फ्री टीम मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करता हूं। और अभी वर्ल्ड कप चल रहा है, वर्ल्ड कप ने तो हमने पूरा तबाही मचा कर रखा है। जाओ जाके एक बार टेलीग्राम पे हमारा प्रीवियस मैचेस की रिजल्ट भी चेक कर लो, तब आप लोगों को पता चल जाएगा कि हमारा प्रेडिक्शन एंड हमारा टीम किस लेवल पे होता है। ठीक है, तो चलो इस वीडियो के अंदर हम जल्दी से बात करेंगे इस मैच के बारे में। तो देखिए बस पिच रिपोर्ट की अगर हम बात करें ना, ये बैटिंग फ्रेंडली पिच है, बाकी वेदर क्लियर है, बारिश वगैरह का चांसेस नहीं है। और आप लोगों को पता है कि ये फास्ट मैच है, तो सबसे इंपॉर्टेंट है प्लेयर्स स्टेट। तो हम ज़्यादा कुछ बकवास नहीं करेंगे, सीधा सीधा डायरेक्ट हम आ जाते हैं एकदम प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन की तरफ, जहां पर हम चेक करेंगे हर एक प्लेयर्स की ऑल ओवर करियर स्टेट, जैसे कि इन्होंने कितना मैच खेला, कितना रन बनाया, कितना की एवरेज पे रन बनाया, ओके ना। फिर बैटिंग के इनका क्या स्टेट रहा है रिसेंट मैचेस की, ये सारा कुछ हम एक एक करके चेक करेंगे और इसी से आप लोगों को पता चलेगा कि आज इस प्लेयर को लेना है या ड्रॉप करना है। ओके, सबसे पहले आप लोगों को मिल जाएगा कालीचरण। इन्होंने अपना करियर में 19 मैचेस खेला, 14 के एवरेज में रन बनाया दोस्तों। रिसेंट मैच का आप लोग देख सकते हो 13 run, 27 run, 50 run, 0 run, 18 run. ठीक है, मतलब एक एवरेज पिक बनेगा, उतना भी खास नहीं है। 50-50 चांसेस है दोस्तों, आप चाहो तो पिक कर सकते हो, चाहो तो आप इनको ड्रॉप भी कर सकते हो। आगे जाके मैं अपना कॉम्बिनेशन भी दिखाऊंगा, तब आप लोगों को पता चलेगा कि मैं इस प्लेयर को ले रहा हूं या ड्रॉप कर रहा हूं। तो वीडियो में बने रहना, सब कुछ इस वीडियो के अंदर है। जी सी कोपर की अगर हम बात करें, 9 मैचेस में 29 के एवरेज में रन बनाया। रिसेंटली देख लो 47, 11, 34, 45। ठीक है, तो दोस्तों इनका फॉर्म मुझे बहुत अच्छा लगा, तो हमारा स्मॉल लीग टीम पे इसको पिक करना पड़ेगा। ओके, आप कंपेयर कर लेते हैं कालीचरण वर्सेस सी कॉपर। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन रहेगा दोस्तों सी कॉपर, सेकंड ऑप्शन रहेगा दोस्तों कालीचरण। अगर दोनों में से किसी एक को लेना है तो सी कॉपर, अगर दोनों में से दोनों को लेना है तो दोनों के ऐसे भी आप लोग ले सकते हैं। कम आप लोग समझ में आ गया ना कंपेरिजन। ठीक है, नेक्स्ट आपको मिल जाएगा एक अपर, 10 मैचेस में 14 के एवरेज में रन बनाया, रिसेंटली 29 है, 0 है, 12 है, 41 है, 48 है, ठीक है। इसको भी दोस्तों आप लोग चाहो तो अपना स्मॉल लीग में रख सकते हो। बाकी जीएल में इसको कुछ टीम में सीवीसी ट्राई कर लेना, ये एक हिटर बैट्समैन है, ठीक है, अगर चल जाएगा ना तो पूरा फोड़ डालेगा। नेक्स्ट आपको मिल जाएगा के मोहम्मद, इनका दोस्तों अभी तक मेरे को टी टेन के स्टेट नहीं मिला, अगर मिलेगा ना तो मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर इनका स्टेट जरूर शेयर करूंगा। ओके, इसलिए मैं आप लोगों को शुरुआत में बताया था कि जिसने जिसने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया उन सभी भाइयों वीडियो कंप्लीट वॉच कर लो, उसके बाद चला जाओ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइनिंग की लिंक मिल जाएगा, बस लिंक पे क्लिक करके बहुत आसानी से आप हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे भाई। ये नेट की अगर हम बात करें, दो मैच खेला दोस्तों और दोनों मैचेस में इनका ना बैटिंग आ पाया ना दोस्तों बॉलिंग मिला इनको, पता नहीं टीम इसको क्यों खिलाएगा, ठीक है, तो इसको हम इसे ड्रॉप करेंगे। G Pope one of most important allrounder, recently देख लो बैटिंग से 80 किया है, 33 है, 31 है, 21 है, और जब जब इनको बॉलिंग मिला देख लो दो विकेट एक विकेट, मतलब बैटिंग से भी अच्छा कर रहे हैं और जब इनको बॉलिंग करने का चांस मिल रहा है ना तब दोस्तों लगातार मैचेस में इनको विकेट भी मिल रहा है। तो जी पोपे को आपको स्मॉल लीग एंड जीएल दोनों कॉम्बिनेशन पे लेना पड़ेगा। साथ ही साथ आप इनको एज ए सेफ कैप्टन या वाइस कैप्टन अपना स्मॉल लीग टीम में भी ट्राई कर सकते हैं। क्लियर ना एकदम। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपको मिल जाएगा <clears throat> एस रामभरन, ठीक है, इन्होंने 11 मैचेस खेला दोस्तों, 17 के एवरेज में रन बनाया। रिसेंटली बैटिंग से भी कुछ अच्छा नहीं कर पाया, बॉलिंग से भी दोस्तों कुछ अच्छा नहीं कर पाया, तो हम इसको डायरेक्ट ड्रॉप करते हैं। रमेश की अगर हम बात करें, तीन मैचेस में दो विकेट, बट इनका एक चीज जो कि मेरे को बहुत ही खराब लगा, इनको तीन मैचेस में दो विकेट मिल गया, चलो ठीक है, बट ये मैक्सिमम मैचेस में दोस्तों बॉलिंग ही नहीं किया है। ओके, तो मैं इसको भी दोस्तों ड्रॉप ही करूंगा। फिर आपको मिल जाए के डिलॉन, सात मैचेस में आठ विकेट लिया दोस्तों, एक मैच में मिला तीन विकेट, एक मैच में दोस्तों एक विकेट मिला है। तो आप लोग समझ सकती हो कि इनको जब भी विकेट मिलेगा ना, गुच्छे में विकेट मिलेगा, नहीं तो कुछ भी नहीं मिलेगा। तो ऐसा प्लेयर्स को आपको अपना स्मॉल लीग में लेना ही पड़ेगा। क्या पता यार आज भी दो या तीन विकेट ले ले और आपको वन साइडर हरा दे, नहीं तो वन साइडर जीता दे। अगर आप टीम पर रखोगे तो आप जीतोगे, नहीं तो हटाओगे तो भाई हारोगे, सीधी की बात है ना। फिर आपको मिल जाएगा जस्टिन, इन्होंने छह मैचेस में चार विकेट लिया दोस्तों, और एक मैच में दो विकेट मिला, एक मैच में एक विकेट और तीन मैचेस में विकेट लेस रहा। तो ये भी थोड़ा एवरेज पिक बनेगा, 50-50 चांस रहेगा दोस्तों कि मैं इसको टीम पे रखूं या ड्रॉप करूं। ओके, मिचेल दोस्तों इनका भी मेरे को अभी तक स्टेट नहीं मिला है। बाकी डेडलाइन तक अगर मुझे कुछ भी इनके बारे में जानकारी मिलता है तो मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर अपडेट करूंगा। I hope उससे आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगा। ओके, ये था आ, दोस्तों इनका probably playing eleven and players की स्टेट। अब दोस्तों हम बात करने लेते हैं दूसरी टीम की। अब इनका टीम पे ऐसा कुछ आप लोगों को प्लेयर्स देखेगा जो कि इंटरनेशनल में भी बहुत सारे मैचेस खेल चुके हैं एंड टी ट्वेंटी का भी बहुत सारा मैचेस खेल चुके हैं। टी टेन में तो भाई हमेशा खेल के ही आ रहे हैं, ठीक है। इवन लुइस, इनके बारे में शायद आप लोगों को मैं कुछ भी बोल दूं आप लोग इनको टीम पे रखोगे, ठीक है। फिर भी मैं आप लोगों को थोड़ा बहुत इनके बारे में जानकारी देता हूं। ये वेस्ट इंडीज टीम की इंटरनेशनल प्लेयर था, ओपनर बैट्समैन था दोस्तों, और हमारे टीम का जैसे कि वीरेंद्र सहवाग, ठीक है, वैसे दोस्तों ये एक हिटर बैट्समैन था अपनी टीम के लिए। ऐसा तो वेस्ट इंडीज का जितना सारा प्लेयर्स होता है सब हिटर होता है, ठीक है। चलो, इवन लुइस <clears throat> अपना टी टेन करियर में ना थर्टी एट मैचेस खेला है, ट्वेंटी फोर की एवरेज में रन बनाया है। तो जितना हम इस पर उम्मीद रखे हैं ना उससे मतलब थोड़ा कम ही इनका परफॉर्मेंस है टी टेन में। रिसेंटली पांच टी टेन मैचेस में पूरी तरह से फेल रहा है, सोलह रन, दो रन, एक रन, सात रन, दस रन। देखिए बॉस, सब तो इसको स्मॉल लीग टीम पे पिक करेगा ही, आपको भी पिक करना पड़ेगा, नहीं तो क्या पता ये फिफ्टी जोड़ दे और आप वन साइडेड हार जाओ। इनका सिलेक्शन जब मैं देखा था ना नाइन्टी परसेंट था, ठीक है। अब आपको भी अपना स्मॉल लीग टीम पे इसको पिक करना है, बट कैप्टन वाइस कैप्टन मैं आप लोगों को सजेशन नहीं दूंगा। और एक मैं आप लोगों को छोटा सा सजेशन दूं, जीएल में आप इसको पूरा पूरा हटा दो टीम से, ठीक है। ये एक मिस एंड हिट प्लेयर है, एक दो पे भी आउट हो सकते हैं, सौ भी जोड़ सकते हैं, जीरो पे भी आउट हो सकते हैं, इतना आप लोगों को पता है ना इनके बारे में। चलो एस हॉपर की अगर हम बात करें, दस बैटिंग से दोस्तों दस run, पच्चीस run, zero run, zero run, but bowling से इनका फॉर्म दोस्तों बहुत ही तगड़ा है, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट। तो स्मॉल लीग में एक बेस्ट पिक बनेगा और as a safe captain option बन जाएगा दोस्तों स्मॉल लीग के लिए, और वाइस कैप्टन भी, ठीक है। नेक्स्ट आपको मिल जाएगा ई निचोलस निचोलसन, ठीक है। इन्होंने बारह मैचेस खेला, सत्रह के एवरेज में दोस्तों। रिसेंटली पांच मैचेस मिला के अगर हम देखें ना, एक भी मैच में फिफ्टी नहीं है, तो उतना भी अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा, तो मैं इसको भी दोस्तों ड्रॉप करूंगा। ओके, नेक्स्ट आपको मिल जाएगा मार्डन रिचार्ड्स, छह मैचेस में चार विकेट, उनमें से दोस्तों एक ही मैच में इनको तीन विकेट मिला था और एक मैच में एक विकेट मिला, बाकी तीन मैचेस में विकेट लेस रहा। तो ये भी एक ऐसा बॉलर है जो कि गुच्छे में, ऐसे गुच्छे में तीन तीन चार चार करके विकेट निकाल सकते हैं, तो ऐसा प्लेयर्स को हमें बिल्कुल नहीं छोड़ना है भाई, ठीक है, रिस्क नहीं लेना है। फिर आपको मिल जाएगा सारन लुइस, अठारह मैचेस में दस विकेट, एक मैच में दो मिला, एक मैच में एक मिला और बाकी तीन मैचेस में पूरी तरह से विकेट लेस रहा, ठीक है। आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, चाहो तो इनको भी ड्रॉप कर सकते हो। सी थॉर्नटन की अगर हम बात करें, अभी तक दोस्तों इनका जो रिकॉर्ड रहा है उतना खास नहीं रहा है, ना बैटिंग ना बॉलिंग, तो इसको हम ऐसे ड्रॉप करेंगे।
फिर आपको मिल जाएगा एस डुनकन, पांच मैचेस में कुछ भी नहीं है दोस्तों, ना बैटिंग मिले इसको ना बॉलिंग मिला, ड्रॉप कर देते हैं। नाभिन की अगर हम बात करें चौदह मैचेस में आठ के एवरेज और ग्यारह विकेट है दोस्तों इनके नाम पे। ऑलराउंडर सेशन पे मिल जाएगा, स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, ध्यान में रखिएगा। कैरी फेरी की अगर हम दोस्तों बात करें, ये भी वेस्ट इंडीज का इंटरनेशनल प्लेयर रहा, अभी तक भी कुछ मैचेस में खेलता है, ठीक है, आप लोगों को पता है। तो तीन मैचेस में टी टेन में दोस्तों एक ही विकेट है, बाकी टी ट्वेंटी वगैरह मिलाकर आप लोग देख सकते हो बहुत अच्छा है दोस्तों। तो इसको भी आपको अपना स्मॉल लीग में लेना पड़ेगा, ये भी आपको ऑलराउंडर सेशन पे मिल जाएगा, सिलेक्शन भी हाई है, ठीक है। फिर आपको मिल जाएगा एन एम सी, दो मैच में दोस्तों दो विकेट, उनमें से एक ही मैच में दो विकेट मिला था, तो इंपॉर्टेंट पिक बनेगा, स्मॉल लीग में आपको शामिल कर लेना है। बाकी दोस्तों एक्स एक्स बार रेड की अगर हम बात करें, इनका भी अभी तक मेरे को स्टेट नहीं पता चला, अगर मिलता है तो मैं आप लोगों को अपडेट करूंगा, कहां पर, अपना टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। तो ये था दोनों टीम्स की प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन, साथ ही साथ प्लेयर की एनालिसिस। I hope आप लोगों को सारा कुछ डाटा समझ में आ गया। चलो अब हम अपना फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं, ठीक है। फैंटेसी टीम की अगर हम बात करें तो आप लोग देख सकते हैं विकेट कीपर में दोस्तों मैं ए जेम्स को पिक कर ली, इवन लुइस को मैंने पिक कर ली, सी कॉपर को दोस्तों मैंने पिक कर ली, ठीक है, काली चरण को मैंने पिक कर ली, एस होपर को दोस्तों मैंने पिक किया, जी पोपे जो कि मेरा कैप्टन रहेगा, सबका कैप्टन रहेगा, ठीक है, कैरी फेरी को दोस्तों पिक किया, नवीन को मैंने पिक की, रिचार्ज को मैंने पिक की दोस्तों, फिर आप लोग देख सकते हो तो के डिलॉन को पिक की। अब मैंने कैप्टन ऑप्शन आप लोगों को दे दिया जी पोपे, सेफ, एकदम सेफ, ओके। अगर आपको वाइस कैप्टन चाहिए तो सेफ वाइस कैप्टन दोस्तों बन जाएगा एस होपर। ओपनिंग नहीं तो वन डाउन पाएगा, साथ में बॉलिंग भी डालेगा। अगर आपको रिस्क लेना है तो आप इवन लुइस को बना सकते हैं वाइस कैप्टन, क्या पता आज हिटिंग के चक्कर में पूरा टिक जाए और 50 प्लस जोड़ दे, ठीक है। बट बहुत ही कम चांसेस रहता है दोस्तों हिटर बैट्समैन की कि वो लंबा समय टिक पाए। तो अभी के लिए ये कॉम्बिनेशन सेव कर लो, किसी एक को वाइस कैप्टन देके, चाहे लुइस हो चाहे दोस्तों एस होपर हो, ठीक है, ये कॉम्बिनेशन सेव कर लो। और जैसे ही लाइन अप आउट हो जाएगा, टॉस का अपडेट आ जाएगा, उसके बाद आप लोग आ जाना हमारा SMART Fantasy टेलीग्राम चैनल पर। यहाँ पर मैं फाइनल अपडेट दूंगा कि ये मेरा स्मॉल लीग की फाइनल कॉम्बिनेशन, ये मेरा जीएल की फाइनल कॉम्बिनेशन, ये मेरा मिनी जीएल की फाइनल कॉम्बिनेशन, और कुछ एक्स्ट्रा एडवाइस भी मैं यहाँ पर प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो आपने कंप्लीट वीडियो आज कर लिया, अब चला जाओ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आपको टेलीग्राम ज्वाइनिंग की लिंक मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करोगे तो नीचे ज्वाइन रिक्वेस्ट का बटन आएगा, उसमें क्लिक करते ही आप सीधा हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर जाओगे, एकदम सिंपल है। तो चलो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं और एक ऐसा एनालिसिस वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।